गाइस कुछ इस तरह के सेंटेंसेस होते हैं जैसे, वैसे तुमने ये क्या सोचकर बोला, वैसे मैं भी देखता हूँ वो मेरा क्या बिगाड़ सकता है, वैसे तुम इतने समय से कहाँ थे। इस तरह के सेंटेंसेस को कैसे ट्रांसलेट करते हैं, let's have a look at it. इस तरह के सेंटेंसेस को ट्रांसलेट करने के लिए हम अपने सेंटेंस में यूज़ करते हैं बाय द वे। तो जैसे एग्जांपल है, वैसे तुम्हें यहाँ आने में इतना समय क्यों लगा? By the way what took you so long to get here. By the way what took you so long to get here. वैसे तुमने ये क्या सोचकर बोला? By the way what did you think to speak this. By the way what did you think to speak this. वैसे मैं भी देखता हूँ वो मेरा क्या बिगाड़ सकता है। By the way let me also see what he can do any wrong to me. By the way let me also see what he can do any wrong to me. वैसे मेरा इरादा तुम्हें चोट पहुंचाने का नहीं था। By the way it was not my intention to hurt you. By the way it was not my intention to hurt you. वैसे तुम इतने समय से कहाँ थे? By the way where had you been so long. By the way where had you been so long. कुछ इस तरह के सेंटेंसेस होते हैं जैसे, वो मन ही मन खुश है, उसने तुम्हारा शादी का प्रस्ताव स्वीकार कर लिया, तुम मन ही मन मुस्कुरा रहे होंगे। वह मन ही मन तुमसे गुस्सा है, मैंने मन ही मन भगवान से प्रार्थना की। इस तरह के सेंटेंसेस को ट्रांसलेट करने के लिए हमारे पास एक एडवर्ब है इनवर्डली। इसका मतलब होता है मन ही मन या फिर मन में। फॉर एग्जाम्पल, वो मन ही मन खुश है, she is inwardly happy. She is inwardly happy. उसने तुम्हारा शादी का प्रस्ताव स्वीकार कर लिया, तुम मन ही मन मुस्कुरा रहे होंगे। She has accepted your marriage proposal, you must be smiling inwardly. She has accepted your marriage proposal, you must be smiling inwardly. वह मन ही मन तुमसे गुस्सा है। She is inwardly angry with you. She is inwardly angry with you. तुम मन ही मन किसी के बारे में गलत क्यों सोचते हो? Why do you think of anyone wrong inwardly? Why do you think of anyone wrong inwardly? मैंने मन ही मन भगवान से प्रार्थना की। I inwardly pray to God. I inwardly pray to God. So that's it guys for this video. I hope आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ नया जरूर सीखने के लिए मिला होगा। तो गाइज आपके जो भी क्वेश्चंस हैं, आपके जो भी डाउट्स हैं, उन्हें मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you so much for watching this video. I will catch you in the next video. Take care.